Hello everyone, welcome back to the channel. आज के वीडियो में क्लास ट्वेल्थ का इंग्लिश के आपके मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मैं आपको प्रोवाइड करूंगा, ठीक है, और जिसमें कि मैं फ्लेमिंगो और विस्टाज सभी दोनों बुक के आपके इंपॉर्टेंट क्वेश्चन प्रोवाइड करूंगा। कैसे, जो चैप्टर हो गए चैप्टर वन टू थ्री फोर्थ फिफ्थ, ठीक है, और ये विस्टाज फ्लेमिंगो के हो गए और विस्टाज के आपका हो गया फोर्थ है और फिफ्थ है, मतलब थर्ड और फोर्थ। कुल मिला के ये कहें कि नए सिलेबस के आधार पर न्यू सिलेबस जो आपका आया है और जितना भी सिलेबस रिड्यूस हो गया है उसको छोड़ करके, तो मतलब नए तरीके से जो भी आप आपके लिए चैप्टर्स हैं उनके सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आज के वीडियो में प्रोवाइड करूंगा। इन इन क्वेश्चंस को अगर आप पढ़ लेते हो तो ये हंड्रेड परसेंट श्योर है कि आपके quarterly, half yearly, final year इन सब में कोई ना कोई एग्जाम में ज़रूर फंसेंगे। मतलब मेरे कहने का मतलब ये जो चैप्टर्स हैं इनमें से अगर आप इन क्वेश्चंस को पढ़ते हो तो बहुत ज़्यादा आपकी हेल्प होगी, ठीक है। चलिए स्टार्ट करते हैं आज के इस वीडियो को। और चैनल पे भी नए हैं, अगर चैनल पे भी नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले, क्योंकि ये ये वीडियो जो है आपके लिए very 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 most important है आपके लिए, ठीक है, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। सभी क्वेश्चंस आपके लिए तैयार हैं। और साथ ही साथ इसके बाद इसमें अभी चैप्टर का है, इसके बाद अगर आप कमेंट करते हो ग्रामर, आप कमेंट करें तो मैं ग्रामर सेक्शन पर रिलेटेबल आपका पूरा वीडियो बना दूंगा, पूरा डेडिकेटेड ग्रामर का ही, जिसमें कि आपका पूरा सिलेबस को देख करके कि कौन कौन से ग्रामर सेक्शन से कौन कौन मतलब किस किस ग्रामर से आपके क्वेश्चन पूछेंगे, तो सबके मैं एग्जाम्पल सहित साथ ही साथ पूरा एक्सप्लेनेशन सहित आपके लिए वीडियो बना दूंगा। तो चैनल पे भी नए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, कमेंट कर देना ग्रामर का वीडियो चाहिए, और अपने दोस्तों, स्कूलमेट्स, क्लासमेट्स, बैचमेट्स ग्रुप के साथ शेयर करना, और एक लाइक तो बनता है यार, ठीक है। चलो फिर शुरू करते हैं आज के इस वीडियो को। जैसे कि हमने बेसलाइन मासिक टेस्ट का सोल्यूशन दिया, इसी प्रकार से quarterly, half yearly, final year सभी का सोल्यूशन और क्वेश्चंस वगैरह प्रोवाइड करेंगे, ठीक है। चलिए स्टार्ट करते हैं आज के इस वीडियो को। तो बेटू देखो, सबसे पहले ना फ्लेमिंगो का, फ्लेमिंगो से आपके चैप्टर वन से लेकर के फाइव तक का प्रोज सेक्शन के आपको क्वेश्चन मैं आपको बताने वाला हूँ, ठीक है। <coughs> सभी इंपॉर्टेंट है, इन क्वेश्चंस को पढ़ लेना, पक्का आपके एग्जाम में जरूर फंसेंगे, ठीक है, इसमें आपको कोई भी संदेह की बात नहीं है। पहला क्वेश्चन है आपका, what was Franz expected to be prepared with for school to that day, ठीक है। ये ये question very very most important question है, आपको पढ़ लेना है। सॉल्यूशन इसका चाहिए, अगर आपको सॉल्यूशन नहीं मिला तो मैं आपको टेलीग्राम के चैनल पर डाल दूंगा, आपको पीडीएफ प्रोवाइड कर दूंगा। जिन्होंने ज्वाइन नहीं किया तो ज्वाइन कर लीजिए, जिन्होंने ज्वाइन करके रखा तो कमेंट कर देना किसी भी वीडियो के सेक्शन में, ठीक है, तो आपको मिलता रहेगा। क्लियर हो रहा है, इन सबका सोल्यूशन मैं डाल दूंगा। दूसरा चैप्टर आप देखिए, what had been put up on the bulletin board, ठीक है, ये आपको इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये भी आपको पढ़ लेना है। वेरी मोस्ट क्वेश्चन है, चाहे आपके quarterly, half yearly, final year सभी में काम आएंगे, ठीक है। फिलहाल वैसे भी तैयारी करवाऊंगा। थर्ड क्वेश्चन देखिए, who were sitting on the black benches during M Hamels Hamels last lesson and why, ठीक है, ये मोस्ट क्वेश्चन है, इन सबको सोल्यूशन टेलीग्राम में मिल जाएंगे। Give a brief character sketch of M Hamels, ठीक है, इनके एम हैमल्स के मतलब छोटा सा इनके कैरेक्टर के बारे में छोटा सा स्केच है, वो ब्रीफ कैरेक्टर स्केच देना, ठीक है, बताना उनके बारे में। What changes did the order from Berlin cause in school that day, ठीक है, उस दिन आ, क्या रीज़न था वो चीज़ बताना था ऑर्डर पे।
What is the Saheb, what is Saheb looking for in the garbage dumps? Garbage dumps में साहेब क्या देख रहे थे? क्लियर हो रहा है? ये क्वेश्चंस आपको पढ़ लेना वेरी मोस्ट है। What makes the city of Firozabad famous? मतलब, अ, फिरोजाबाद की सिटी किस किस, किस चीज़ के लिए फेमस है, ठीक है। Who is Mukesh, what is his dream? Mukesh कौन है, उसका ड्रीम क्या था? ये क्वेश्चन वेरी मोस्ट है, इसको भी पढ़ लेना है। सभी क्वेश्चन चुनिंदा है तो इन क्वेश्चंस को पढ़ लेना। To which country did Saheb's parents originally belong? Saheb के, अ, जो पेरेंट्स थे ओरिजिनली वास्तव में कहाँ से बिलोंग करते थे? Why did they come to India और where has Saheb come from? वह इंडिया क्यों आए और साहेब, अ, और where, where has Saheb come from, और साहेब कहाँ से आए थे, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए, is Saheb happy working at the tea stall, explain. क्या साहेब टी स्टॉल में काम करते हुए, अ, खुश थे? इसको एक्सप्लेन करना। क्लियर हो रहा है? ये सभी क्वेश्चन आपके लिए वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इन सबके सोल्यूशन आपको टेलीग्राम के चैनल पे डाल दूंगा। How did Duggal's overcome his fear of water? Duggal अपने, अ, मतलब अपने फियर ऑफ वाटर से, अ, ओवरकम कैसे हुआ, मतलब बाहर कैसे आया फियर, पानी के, पानी के डर से। What is the misadvantage, miss, misadventure that William Duggals speak about? ठीक है, विलियम दुग्गल्स के बा-, अ, जिसके बारे में बोल रहे थे उसका मिसएडवांटेज क्या है, ठीक है। इसके बाद अगला question, how did the instructor, instructor build a swimmer out of Duggal's? ठीक है, क्लियर हो रहा है। अगले देखिए, अ, when did Duggal's first become afraid of water? पहली बार पानी से दुग्गल्स कब डरा था? What happened to the Duggal's at the Y M C A pool? इस पूल में दुग्गल्स के साथ क्या हुआ था? ये क्वेश्चंस पढ़ लेना। From where did the peddler get to get the idea of the world being rat trap? ठीक है, रैट ट्रैप वाली चैप्टर से। What doubts did Alda have about the peddler? Clear, Adela, Adela के पास पेडलर के अबाउट पेडलर, पेडलर के बारे में क्या डाउट्स थे? अगला question, when did the iron master realise this mistake, his mistake? Iron master अपनी मिस्टेक कब रियलाइज किया, उसको कब एहसास हुआ अपनी गलती का? What made the peddler finally changes his way? Peddler को क्या <coughs> ऐसा प्रभावित, ऐस, क्या चीज़ ऐसी प्रभावित करी जिससे कि वो अपने रास्ते बदल दिए? Why was Adela happy to see the gift left by the peddler? ठीक है, why was Adela happy? Adela क्यों हैप्पी थी पेडलर के द्वारा गिफ्ट दिए हुए, ठीक है, छूटे हुए, ठीक है। फिर इसके बाद list the place that Gandhi ji visited between his first meeting with Shukla and his arrival at the Champaran. मतलब जब शुक्ला से वो मिले और जब चंपारण पहुंचे तो उस पर, अ, जब उन्होंने विजिट किया तो गांधी के बारे में, अ, मतलब उन प्लेसेस के बारे में बताना, ठीक है, फर्स्ट मीटिंग के दौरान। Why did Gandhi ji agree to a settlement of 25% refund to the farmer? किसानों के लिए 25% रिफंड के लिए गांधी जी अग्री क्यों हो गए?
मतलब सेटलमेंट करने के लिए। How do we know that ordinary people to contribute of to the freedom movement, हमें कैसे पता चल-, चलता है कि ऑर्डिनरी पीपल अब फ्रीडम मूवमेंट के लिए अपना, अ, मतलब अपने आप को कंट्रीब्यूट करते हैं। What was Gandhi ji politics, Gandhi ji's politics interviewed with, intertwined with, ठीक है, गांधी जी की पॉलिटिक्स इनसे इंटरवाइंड, गांधी जी की पॉलिटिक्स राजनीति के बारे में बताना, ठीक है, क्लियर हो रहा है। ये सभी चैप्टर्स इंपॉर्टेंट है। Why Gandhi ji child the chide chide the lawyer of Muzaffarnagar, ये क्या था चैप्टर से आप देख लेना, शायद यहाँ कोई मिस्टेक हो सकती है, ठीक है, अ, मतलब क्वेश्चन देख लेना आप, गांधी जी मुजफ्फर गांधी जी वाला चैप्टर है, क्लियर। तो ये आपके प्रोज वाले चैप्टर से थे, ठीक है, प्रोज वाले सेक्शन से थे, जो कि वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, सभी पक्का आपके एग्जाम में जरूर आएंगे। तो इन क्वेश्चंस को पढ़ लेना, इसका सोल्यूशन मैं आपको टेलीग्राम के चैनल पर डाल दूंगा, जाके ज्वाइन कर लें। पोएट्री सेक्शन से देखिए, पोएट्री सेक्शन से आपका क्या क्या आया है। पोएट्री सेक्शन से चैप्टर थर्ड से elementary school, elementary school, classroom in a slum, ठीक है, ये इसमें से आपकी एक्सट्रैक्ट आएगी। अब भैया एक्सट्रैक्ट क्या चीज़ है, ये चीज़ पहले समझ लो। ये एग्जाम में हंड्रेड परसेंट आएगी, मैं कहूँ चाहे ना कहूँ, क्वार्टरली हो, हाफ ईयरली हो, फाइनल हो, प्री बोर्ड हो, कोई भी एग्जाम हो, ये हंड्रेड परसेंट एक्सट्रैक्ट आती है। अब एक्सट्रैक्ट क्या है, एक्सट्रैक्ट एक पैसेज है, ठीक है। देखो जैसे हिंदी में होता है गद्यांश और गद्यांश और पद्यांश, ठीक है, उसी प्रकार से इंग्लिश में होता है, आ, ये प्रोज हो गया और ये हो गया पोएट्री, क्लियर हो रहा है। तो पोएट्री से आपके पद्यांश आते हैं पैसेज हिंदी में, इसी तरीके से पोएट्री से पैसेज आती है इंग्लिश में। यहाँ गद्यांश आते हैं इंग्लिश हिंदी में, यहाँ आते हैं, ये पैसेज आती है अन-, अनसीन पैसेज। तो इसमें भी जो प-, पोए-, पोएम वाली पैसेज होती है ना, छोटी सी एक्सट्रैक्ट आती है, फिर उसके बाद क्वेश्चन पूछता है, तो उस तरीके का क्वेश्चन, अ, मतलब ये पूछेगा। अब इसमें से कैसे पढ़ना क्या है, तो आपको आ तो जाएगा भैया, लेकिन पढ़ोगे क्या। देखो कैसे पढ़ना है इनके, सबसे पहले तो पोएम, पोएम का नाम, इस पोएम का नाम तो याद रहेगा, फिर पोएट का नाम मतलब कवि कौन है, ठीक है। इसके बाद थोड़ी थोड़ी और, और सब कुछ इसमें मिल जाएगा। इसके बाद और एक चीज़ याद रखनी है आपको, इसमें से ग्रामर पूछ लेता है, कोई भी क्वेश्चन होगा उसमें से पूछ लेगा इसका नाउन बताओ, इसका वर्ब बताओ, ये चीज़ आपको अच्छे तरीके से क्लियर रखना। तो इस चैप्टर, इस, अ, एक्सट्रैक्ट को आपको सॉल्व कर लेना है। अगर नहीं सॉल्व किया तो मैं सॉल्व करवा दूंगा, चिंता नहीं करना, ठीक है, क्लियर हो रहा है। तो ये चीज़ आपको इस चैप्टर से भी और इस चैप्टर से भी सेम सेम चीज़ें एक्सट्रैक्ट्स आपको पढ़ लेना, पोएट पोएट्री पोएम पोएट के नाम याद कर लेना, और कुछ क्वेश्चंस आपके ग्रामर सेक्शन से पूछेगा उसमें से, तो आप क्लियर कर लेना। क्लियर हो रहा है। तो ये थे आपके फ्लेमिंगो वाली बुक से, जिसकी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन प्रोज पोएट्री से। अब आपको मैं, अ, सप्लीमेंट्री जो आपकी बुक लगती है विस्टाज से, विस्टाज से आपको क्वेश्चन प्रोवाइड कर देता हूँ। पहला क्वेश्चन आपसे पूछेगा, what are Geoff Green's reason for including high school student in the student of his expedition. Clear हो रहा है, ये क्वेश्चन आपको पढ़ लेना है। इसके बाद why is America sorry Antarctica the place to go to, to understand the earth's present past and future. ठीक है, अंटार्कटिका जाने से हमें ऐसा क्यों लगता है कि हम प्रेजेंट पास्ट फ्यूचर के बारे में पृथ्वी की जा, जान पाएंगे।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, how would you explain the reluctance of the soldiers to leave the shelter of the doctor's home even when he knew he couldn't stay there without risk to the doctor and himself. Clear हो रहा है? ये सभी क्वेश्चंस आपको पढ़ लेने हैं, वेरी मोस्ट है। <coughs> Do you think the doctor's final solution to the problem was the best possible one in in ठीक है, ये शायद क्वेश्चन लिखने में थोड़ी से वो हो गया होगा, आप देख लेना स्टार्टिंग से लास्ट का थोड़ी सी मिसिंग है तो आप देख लेना, चैप्टर में मिला लेना, ये क्वेश्चन पढ़ लेना। इसके बाद अगला question, does the story remind you of Birth by A J Cronin that you read in Snapshot last last year, what are the similarities? जो आपने इलेवंथ में पढ़ी है उससे रिलेट करती है ए जे क्रॉनिन के या नहीं, ये चीज़ बताना है। तो ये शायद ही आ पाए, लेकिन देख लेना एक तरीके एक बार, ठीक है। ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। Doctor Sadao was compelled by his duty as a doctor to help the animal soldiers, what made his her his wife sympathetic sympathetic to him in the face of the open difference from the domestic staff. Clear हो रहा है? ये क्वेश्चन आपको पढ़ लेना है। तो ये सभी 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 के आपके इंपॉर्टेंट क्वेश्चन थे जिनको आपको पढ़ लेना बहुत इंपॉर्टेंट है। और ग्रामर सेक्शन का वीडियो बना दूंगा, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप लिंक वगैरह चेकआउट कर लेना, अदर सब्जेक्ट का चाहिए तो कमेंट जरूर कर देना। तो ग्रामर का मैं आपको एग्जाम्पल के साथ साथ एक्सप्लेशन भी एक्सप्लेनेशन भी आपको प्रोवाइड कर दूंगा। ये मैं हंड्रेड परसेंट गारंटी के साथ बोल सकता हूँ कि अगर आप हमसे ग्रामर पढ़ते हो तो पक्का आपका कोई भी डाउट नहीं रहेगा। बहुत सारे मैं आपको पेड तरीके से, जैसे आपको ट्यूशन क्लासेज में मिलती है क्लासेज, उस तरीके से क्लासेज आपको प्रोवाइड करूंगा, ठीक है। लाइव मैं आपको बताऊंगा कॉपी कैसे लिखती है, तो आप चैनल को सब्सक्राइब करके रख सकते हैं, ठीक है। चैनल पर भी नहीं तो चैनल को सब्सक्राइब करना, वीडियो अच्छी लगी तो शेयर करना, और एक लाइक तो जरूर बनता है यार, तो लाइक जरूर कर देना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में किसी नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए अलविदा, जय हिंद, जय भारत।